This is me Sukhpreet and welcome you all to my channel. आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि आप चेहरे के ऊपर फाउंडेशन कैसे लगा सकते हैं। फाउंडेशन अगर सही तरह से अगर आपने अपने फेस के ऊपर अप्लाई नहीं किया तो आपका फेस बहुत केकी दिखेगा, मेकअप जो है वो सही बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि फाउंडेशन जो है वो मेकअप का बेस होता है। अगर बेस ही गड़बड़ हो जाएगा तो पूरे का पूरा मेकअप लुक जो है वो स्पॉइल हो जाएगा। तो फाउंडेशन लगाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो वो कौन सी बातें हैं, कौन सी टिप्स हैं जो आपको फॉलो करनी चाहिए कि ताकि आपका फाउंडेशन पैची ना दिखे, फेस केकी ना दिखे, आपका जो फेस है इवन टोन लगे। बहुत बार ऐसा होता है कि फाउंडेशन लगाने के बाद स्किन जो है वो अच्छी दिखनी चाहिए, लेकिन बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनका फेस और ज्यादा डार्क दिखने लग जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, इन सब चीजों के बारे में आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ। तो उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ जाए तो आप इसको लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। फाउंडेशन लगाने से पहले चेहरे का अच्छी तरह से मॉइस्चराइज होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आप कोई भी मॉइस्चराइजर इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आप रेगुलर यूज़ कर रहे हैं। मैं इस्तेमाल कर रही हूँ बायोब्लूम का स्किन रेडियंस ऑयल। अब आप बोलेंगे कि मैं ऑयल इस्तेमाल क्यों कर रही हूँ, तो ये ऑयल जो है वो हर स्किन टाइप के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और ये एक ऐसा ऑयल है जो लगाने के बाद फेस एकदम ऑयली नहीं लगता। ये स्किन रेडिएंट ऑयल है। लेकिन आपके पास अगर आपकी कोई और मॉइस्चराइजर है जो ऑलरेडी आपकी स्किन टाइप को सूट कर रही है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं आजकल ये ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। ये एक तरह का एंटी एजिंग ऑयल है और स्किन को रेडियंस देता है। स्टेप आता है प्राइमर लगाने का। प्राइमर ऑयली स्किन वालों के लिए मैं हाईली रिकमेंड करूंगी कि उनको लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्राइमर लगाने से फेस के ऊपर का जितना भी एक्सेसिव ऑयल है वो ऑब्जर्व कर लेता है। आप जेल बेस्ड प्राइमर ले सकते हैं, जैसे कि कलर बार का मैट फिनिश प्राइमर आता है, वो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर होते हैं, वो फेस के ऊपर एक्सेसिव ऑयल को ऑब्जर्व कर लेते हैं और एकदम मैट लुक देते हैं। तो आपका फेस बिल्कुल भी ऑयली नहीं दिखेगा और पूरा दिन जो है वो आपके फाउंडेशन का स्टे जो है वो भी बढ़ा रहेगा। ड्राई स्किन वाले भी प्राइमर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए ऑप्शन ये है कि वो एक हाई एंड या एक्सपेंसिव प्राइमर बाय नहीं करना चाहते तो आप एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने फिलहाल जो ऑयल लगाया है वो एज अ फेस प्राइमर का भी काम करता है, तो मैं कुछ और एक्स्ट्रा इसके ऊपर नहीं अप्लाई करूंगी। सो फाउंडेशन के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ब्लू हेवन का सिल्की फ्लोरिना फाउंडेशन। इसकी डिटेल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां पे चेक कर सकते हैं कि मैंने कौन सा शेड इस्तेमाल किया है। तो ये इसकी कंसिस्टेंसी है, अगर आप देख सकते हैं तो ये थिक कंसिस्टेंसी में आता है। एक्चुअली मेरा मोस्ट फेवरेट अगर फाउंडेशन आप पूछे तो वो है मेबलिन का ड्रीम साटन स्किन फाउंडेशन। वो एक फुल कवरेज फाउंडेशन है। ये एक क्योंकि almost daily wear kind of foundation है और ये एक शेयर से मीडियम कवरेज देता है। अब फाउंडेशन लगाने का तरीका भी अलग अलग होता है। अगर आप चाहें तो फिंगर से लगा सकते हैं, ब्रश से लगा सकते हैं। आजकल जो मेजर ट्रेंड चल रहा है ब्यूटी ब्लेंडर से फाउंडेशन अप्लाई करने का, लेकिन ऐसा कोई परफेक्ट रूल नहीं है। आप जिस तरह से भी फाउंडेशन अप्लाई करेंगे आपको उस तरह की कवरेज मिलेगी। अगर आपको शेयर कवरेज चाहिए तो आप फिंगर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपको इंटेंसिटी बढ़ानी है तो आप ब्रश का इस्तेमाल कीजिए, उससे इंटेंसिटी जो है फाउंडेशन की बढ़ेगी, कवरेज ज्यादा बेटर आएगी। सेम ब्यूटी ब्लेंडर के साथ भी। लेकिन अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ध्यान रखिए आपको ब्यूटी ब्लेंडर को डैम्प करना बहुत जरूरी है। मैं यहाँ पिक्चर डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर का और डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर का डिफरेंस। अगर आपने as it is dry use किया तो वो सारा का सारा प्रोडक्ट ऑब्जर्व कर लेगा और जो आपका फाउंडेशन है वो फेस पे जाएगा ही नहीं, पूरा ब्यूटी ब्लेंडर ऑब्जर्व कर लेगा। तो ये डैम्प है इस वक्त, आप देख सकते हैं ये कितना फ्लफी लग रहा है। और एक और टिप, फाउंडेशन अब मैं बताती हूँ कि अप्लाई कैसे करना है। अगर आपका फाउंडेशन भी इस तरह का है जो आपके फेस को ड्राई करता है तो आप एक चीज और कर सकते हैं। मैं इसमें ये एक्स्ट्रा स्टेप कर रही हूँ, आप इसमें डाल सकते हैं थोड़ा सा मॉइस्चराइजर फाउंडेशन के साथ मिक्स करके। मैं यहाँ पे ये इस्तेमाल कर रही हूँ नेचर्स का, ये है नेचुरल बाथ एंड बॉडी का ग्रेपफ्रूट मॉइस्चराइजर। बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइजर है फेस के लिए। आप इस तरह से इन दोनों को मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं। इससे जो है फाउंडेशन आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं करेगा, पैची नहीं बनाएगा। तो अब हम इसको इवनली अपने फेस के ऊपर पहले डैप करेंगे। फाउंडेशन का मेन पर्पस यही होता है कि आपके फेस के ऊपर कहीं पे भी जो अनइवन स्किन टोन है उसको ये इवन कर दे। तो ध्यान रखें, और जब भी आप फाउंडेशन लगा रहे हैं अपने कभी भी नेक पार्ट को ना भूलें, क्योंकि नहीं तो वो ऐसा लगता है कि जैसे चेहरे के ऊपर एक मास्क जैसा लगा हुआ है। हमेशा अपने फेस और नेक दोनों को कवर करें।
ब्लेंडिंग करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि फाउंडेशन को हमें अपनी हेयर ग्रोथ की डायरेक्शन में ही ब्लेंड करना है, ऊपर से नीचे की तरफ।
आप देख रहे हैं एकदम स्मूथली और इवनली ब्लेंड हो रहा है, मुझे कोई ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत नहीं। देख सकते हैं अच्छी तरह से ब्लेंड हुआ है फाउंडेशन पूरे फेस के ऊपर। ऑब्वियस इसने मेरे पैचेस को कवर नहीं किया है क्योंकि ये एक बहुत ही लाइट कवरेज का फाउंडेशन है, उसके लिए हम कंसीलर का इस्तेमाल करेंगे। तो आप देख सकते हैं फाउंडेशन की ब्लेंडिंग जो है उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, इजीली ब्लेंड हो गया पूरी तरह से। अब ये रिजल्ट होता है जब आप इस्तेमाल करते हैं एक अच्छा मॉइस्चराइजर अपनी स्किन के नीचे और एक अच्छा आप इस्तेमाल करते हैं प्राइमर, आपका जो फाउंडेशन है वो आपके फेस के ऊपर ग्लाइड हो रहा है। मेकअप का बेस रेडी है। अब आप आईलाइनर लगाइए, काजल लगाइए और अपनी फेवरेट लिपस्टिक, जैसे कि मेरे पास अभी इस वक्त है यहाँ पे ब्लू हेवन की नॉन ट्रांसफर लिप कलर, तो मैं यही अप्लाई कर लेती हूँ।
मैं आपको एक क्लोजर लुक देती हूँ, आप देख सकते हैं कि जो फिनिशिंग है वो कितनी स्मूथ है। आपको चाहिए कि आपका मेकअप जो है वो ब्यूटी पार्लर के जैसा लगे, सब पूछें कि अरे कहाँ से किया है और आप मन के मन अंदर खुश हो रहे हो कि अरे ये तो मैंने खुद किया है। सो उससे बड़ी खुशी की बात और क्या होगी। Every women wants this. तो अगर आप इस तरह से चाहते हैं कि आपका मेकअप ऐसा लगे कि जैसे ब्यूटी पार्लर से किया हुआ मेकअप है, तो इन स्टेप्स को अच्छी तरह से फॉलो करें। चेहरे को अच्छी तरह से पहले मॉइस्चराइज करें, प्राइमर का इस्तेमाल करें और फाउंडेशन को इवनली फेस के ऊपर स्प्रेड करके अच्छी तरह से ब्लेंड करें। मेरी रिकमेंडेशन अगर आपको फाउंडेशन के लिए चाहिए, अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप ब्लू हेवन का सिल्की फ्लोरिना फाउंडेशन ट्राई कर सकते हैं, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो जो ट्रिक मैंने आपको बताई आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं फाउंडेशन को अच्छी तरह से अपने फेस के ऊपर ब्लेंड करने के लिए। I hope कि मैंने आपकी क्वेरी को सॉल्व किया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नीचे थम्स अप के बटन के ऊपर भी क्लिक करना नहीं भूलिए।